C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वरप्रस्तुत है कक्षा पांच की पाट्टे पुस्तक हमारे आसपास का नवा पाट डाइरी कमर सीधी उपर चड़ू 4 फरवरी सन 1984 पहाड पर चड़ने का कैंप नेहरू इंस्टिटूट अफ मौंटेनेरिंग उत्तरकाशी पहाड पर चड़ना सीखने के लिए हम सब इकठे हुए थे बड़ी उमंगों के साथ कैंप में केंद्रिये विद्यालेयों से आई करीब 20 टीचर थी जिन में से एक मैं थी बाकी महिलाएं बैंक और दूसरी संस्थाओं से थी आज कैंप का दूसरा दिन था सुभा जैसे ही बिस्तर से नीचे पैर रखे तो दर्द से मेरी चीख निकल गई एक ही दिन में पहाड़ी, सकरे, उबढ़ खावर रास्तों पर 26 किलो मीटर चलना वह भी कमर पर सामान से भरा पिट्टू बैग लेकर बाप्रे, कल का वह दिन मैं आखों में आशू लिये, धीरे धीरे चल कर एडवेंचर कोर्स के डारेक्टर, ब्रिगेडियर, ग्यान सिंग के कमरे में जहाँ पहुँची मैं मनी मन सोच रही थी कि मुझे उनसे क्या क्या कहना है जिससे ट्रैकिंग पर ना जाना पड़े तब ही पीछे से उनकी भारी सी आवास सुनाई दी मैडम, नाश्टे के समय आप यहां क्या कर रही है हरी अप, वरना भूखे ही ट्रैकिंग पर जाना होगा सर, सर, मेरे आगे के शब्द मेरे मू में ही रह गए पैरों में छाले पड़े हैं, चल नहीं सकती यही कहना चाती है ना आप, जी सर यह कोई नई बात नहीं है, जल्दी तयार हो जाओ प्रेश्ट सधात्तर मैं मू लटकाए चल्दी तयार होने के लिए अभी मुड़ी ही थी कि फिर उनकी अवास सुनाई दी सुनिये मैडम, आप ग्रूप नंबर साथ की लीडर होंगी किसी भी सदस्य को पहाड पर चड़ने में परिशानी होने पर आपको उनकी मदद करनी होगी पहाडों पर लीडर की क्या-कै जिम्मेदारी होती है यह सब को बताया जा चुका है बताओ, क्या तुमने कभी पहाड देखे हैं? पहाडों पर चड़े हो कब और कहाँ? तुम एक ही बार में पैदल कितनी दूर तक चले हो कितना चल सकते हो कल्प ना करो पहाडों पर चड़ने के रास्ते कैसे कैसे होते होंगे चित्र बनाओ एक बड़ी जिम्मेदारी ग्रूप लीडर को जो बाते बताई गई थी वो ये थी बाकी लोगों का सामान उठाने में मदद करना पूरे ग्रूप के आगे बढ़ जाने पर ही आगे बढ़ना जो चल न पाए उसे हाथ पकड़ कर चड़ाना रुकने के लिए जगे ढूनना साथी के बीमार पढ़ने पर उसका ध्यान रखना सबके खाने पीने का इंतजाम देखना और सबसे बड़ी बात तो ये है कि ग्रूप के किसी भी सदस्य से गल्दती हो जाने पर हसते हुए सजा भुगतने को तयार रहना मैं समझ गई कि यहां का अनुशासन अपने आप में अलग ही है मैं समझ नहीं पा रही थी कि ये सजा है या मज़ा ग्रूप नंबर साथ ग्रूप नंबर साथ में असम, मनिपूर, मिजोराम, मेघालय और नागलेंड राज्यों की लड़कियों में मैं अकेली ही केंद्रिय विद्याले की टीचर थी इन सभी से मिलना मुझे अच्छा लगा किसी भी लड़की को ठीक से हिंदी बोलनी नहीं आती थी मुझे आज भी यह दुख है कि मैं मिजोराम की खोन दोनबी से एक बार भी बात नहीं कर पाई उसे केवल मिजो भाषा ही आती थी लेकिन फिर भी हमारे दिल एक दूसरे से जुड़े रहे प्रेश्ट 78 बताओ ग्रुप लीडर की जिम्मेदारियों के बारे में तुम क्या सोचते हो? अगर तुम्हें ऐसे केम्प में लीडर चुना जाए तो तुम्हें कैसा लगेगा? तुम्हारी कक्षा में मॉनिटर की क्या-क्या जिम्मेदारी होती है क्या तुम मॉनिटर बनना पसंद करोगे? क्यों? जब नदी पार की रोज की तरह सभी को नाश्टे में सुभव, विटामिन सी और आइरन की गोलियों के साथ-साथ गरम-गरम चौकलिट वाला दूद मिला ठंड से बचाव और ज्यादा शक्ती के लिए सुभव सभी का मेडिकल चेक अप होता पट्टियां बांधते और दर्द की मरहम मलते हुए हम रोज एक-एक दिन गिनते करीब आठ किलोमेटर की ट्रेकिंग चढ़ने के बाद हम नदी के पास थे नदी के एक किनारे से दूसरे किनारे तक एक मूटा मजबूत रस्सा बंदा था इसे दोनों किनारों पर बड़े-बड़े पिट ओन यानि खूटों से मजबूती जे बांधा था मन में अजीब सी बेचैनी थी पता नहीं क्यों मुझे बार-बार लग रहा था कि कहीं रस्सा खुल गया तो ये हुक उखड गय तो मैं मन ही मन नदी की चौड़ाई आँक रही थी हमारे प्रशिक्षक ने कमर पर रस्सी बांधी उसमें स्लिंग जो एक तरह का हुक होता है वो डाला और उस स्लिंग को नदी पर बंधे मोटे रस्से में डाला प्रिष्ट उनासी बरफीले पानी में छप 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 करते हुए वे नदी के पार थे उस तेज बहावाले पानी में उतरने को कोई तयार नहीं था सभी एक दूसरे को पहले जाने को कह रहे थे मैं भी लाइन में सबसे पीछे सबकी नजर से बचते हुए जा खड़ी हुई तभी प्रशिक्षक, हुग और रसी लेकर मेरे पास आखड़े हुए मैं आई हुई मुसीबत को समझ गई बचाव का कोई रास्ता न था मैं नदी में उतरने को तयार तो हो गई पर साहस नहीं जुटा पा रही थी सर मेरे मन की हालत को समझ रहे थे वे जोर से बोले थ्री चीर्स फर संगीता मैम इसके साथ ही किसी ने हलके से मुझे पानी में धकेल दिया लगा पैर सुन हो गए मैं कापने लगी किट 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 मेरे दाथ बज रहे थे मैं रस्सा पकड़ कर पैर जमाते हुए चल रही थी किनारे पर तो पानी कम था पर धीरे धीरे पानी मेरी गर्दन तक पहुँच गया नदी के बीचों बीच जमीन पर मेरे पैर टिक नहीं रहे थे फिसल रहे थे डर, घबराहट और ठंड के मारे मेरे हाथ सिर असा चूट गया मैं जोर-जोर से मदद के लिए चिलाने लगी लगा अब तो बह जाओंगी पर नहीं मैं तो हुक के सहारे रसी से बंदी हुई पानी पर खड़ी थी रसा पकड़ो, रसा पकड़ो की आवाजे मुझे सुनाई दी फिर हिम्मत करके मैंने रसा पकड़ कर आगे बढ़ना शुरू किया धीरे धीरे हिम्मत बटोरती आखिरकार मैं किनारे पर पहुँच गई नदी से बाहर निकलते ही मुझे एक खास खुशी का एहसास हुआ खुशी एक जोखिम भरा काम कर पाने की अब किनारे पर मैं बाकी लोगों को चिला चिला कर रसा कसकर पकड़ने की सला दे रही थी जोखिम से जूजने के बाद जो विश्वास और साहस मुझे मिला यह है उसी का परिणाम था प्रिष्ट असी पता करो और लिखो पहाडों पर चढ़ने के लिए किन-किन चीजों की जरूरत पड़ती है रसी और हुक का इस्तेमाल किसी और चीज में होते देखा है कहाँ पहाडी नदी पार करने के लिए हम और किन-किन चीजों का इस्तेमाल कर सकते है पहाडों पर ज्यादा शक्ती की जरूरत क्यों होती है क्या तुमने कभी किसी से जोखिम भरे काम के बारे में सुना है क्या क्या तुमने कभी कोई हिम्मद भरा काम किया है यदि हाँ तो अपनी कक्षा में सुनाओ उसे अपने शब्दों में भी लिखो रॉक क्लाइम्बिंग यानि चट्टानों पर चड़ना पंदरा किलो मीटर चड़कर हमें टेकला गाउं पहुचना था यह गाउं लगभग सोला सो मीटर की उचाई पर था खाने का डिबबा, पानी की बोतल, रसी, हुक, प्लास्टिक शीट, डाइरी, टॉर्च, तॉलिया, साबुन, विंड चीटर जैकेट, सीटी, ग्लुकोज, गुड, चना और कुछ खाने पीने का सामान पिठ्टु बैग में लिए हम टेकला में खड़े थे सीड़ी दार खेतों में मौसम के अनुसार फल और सबजियां उगी थी सामने की एक बड़ी बिलकुल सा पाट, लगभग 90 मीटर उची चट्टान के उपर करनल राम सिंग खूटे गाड़ कर रसों के साथ खड़े थे हमें बताया गया था कि चट्टान पर पहले पैर और हाथ जमाने की मजबूत जगा पहचान लें प्रिष्ट 81 आज मेरा मन पीछे हटने को नहीं था, मैं लाइन में सबसे आगे खड़ी थी तभी हमारे प्रशिक्षक ने कमर पर रसी बांधी, स्लिंग डाला और नीची लड़कता मोटा रसा पकड़ कर चट्टान पर चड़ना शुरू किया मुझे लगा वे उस चट्टान पर दोड रहे थे मैंने भी स्लिंग डाल कर चट्टान पर पैर बढ़ाया लेकिन पैर बढ़ाते ही मैं फिसली और उस रस्टे से जूलने लगी नबे डिगरी का कोण बनाते हुए चलो, आवाज आई, कमर सीधी रखो, आगे मत चुको मैं एक बार फिर चड़ी चट्टान को जमीन मान कर मैं उस पर सीधी चड़ने लगी अभी वापस उतरना बाकी था, जिसे परवता रोहन की भाषा में रैपलिंग कहते हैं एक बार फिर मैं बेजिजक हो, निड़ता से चट्टान से नीचे उतरने को खड़ी थी बताओ, क्या तुम कभी पेड पर चड़े हो? कैसा लगा? पेड पर चड़ते हुए तुम्हें डर लगा या नहीं? क्या कभी गिरे भी? क्या तुमने कभी किसी को छोटी दीवारों पर चड़ते देखा है? दीवार पर चड़ने और उची चट्टान पर चड़ने में तुम्हें क्या अंतर लगता है? एक मज़ेदार घटना शाम हो चली थी खोन दोनबी को भूख लगी थी और हमारा खाने का सामान भी खत्म था मेरे देखते ही देखते वह कंटेली तारें पार करके एक बगीचे में गुज गई वहां से वह दो बड़े बड़े पहाडी खीरे तोड़ लाई तबी पीछे से एक पहाडी महिला ने उसका बैग पकड़ लिया अपनी भाषा में वह खोन दोनबी से कुछ कह रही थी उसकी पहाडी भाषा हमारी समझ से बाहर थी खोन दोनबी बीच बीच में मिजो भाषा में कुछ जवाब दे थी जो हमें समझे न आता मैं उन दोनों को हिंदी में कुछ समझाती लेकिन किसी को भी किसी की बात समझ नहीं आ रही थी आखिर हाव भाव से मैंने उस मैला को समझाया और गलती मानी प्रिष्ट बयासी इतनी देर में सारा ग्रुप बहुत आगे निकल चुका था अंधेरा हो चुका था और मुझे लगा हम गलत रास्ते पर बढ़ रहे थे हम बहुत घबरा गए टौर्च से भी कुछ नजर नहीं आ रहा था हमने घबरा कर हाथ पकड़ लिए ठंड में भी मेरे पसीने चूट रहे थे मैंने जोर से आवाज लगाई कहाँ हो तुम पहाडों पर मेरी आवाज गूजने लगी हमने जोर जोर से सीटियां बजाने शुरू की और टौर्च से रोशनी की तब तक शायद ग्रुप को पता चल चुका था जवाबी सीटियां बजने लगे हम उस संकेत को समझ गए टौर्च जलाए हुए, हाथ पकड़े पसीने से तर बतर हम वहीं अपनी जगा खड़े हो गए खोन दोन भी को लगा कि हमें कुछ ना कुछ बोलते रहना चाहिए उसने मिजू भाषा में जोर-जोर से कोई गीत गाना शुरू कर दिया थोड़ी देर में हमें ग्रुप मिल गया तब जाकर हमारी जान में जान आई बताओ क्या तुम्हारी कक्षा में कोई ऐसा बच्चा है जिसे तुम्हारी भाषा समझ नहीं आती या जिसकी भाषा तुम समझ नहीं पाते ऐसे में तुम क्या करते हो क्या कभी तुम भी रास्ता भूले हो तब तुमने क्या किया खोन दोन्बी ने ऐसी स्थिती में जोर-जोर से गीत क्यों गाया होगा क्या ड़से उभरने के लिए तुमने किसी और को कुछ खास करते हुए देखा है? क्या और कब? करके देखो बिना बात किये अपने दोस्त से किताब या कुछ चीजे मांगो इसी तरह कक्षा में बिना बोले अपनी बात समझाने की कोशिश करो प्रिष्ट 83 एक खास मुलाकात रात को खाने के बाद हमें एक खास महमान से मिलवाया गया वे थी बचेंदरी पाल उन्हें मौंट एवरिस्ट पर चड़ाई के लिए चुना गया था वे ब्रिगेडियर ग्यान सिंग से आशिरवाद लेने आई थी उस खुशी के माहौल में सभी गाब जा रहे थे बचेंदरी भी एक मशूर पहाड़ी गीद गाते हुए नाचने लगी बेडू पाको बारा मासा, काफल पाको चैता मेरी चैला मैं सोच भी नहीं सकती थी कि यही बचेंदरी एवरेस्ट पर चड़ने वाली पहली भारती अमहिला बनने का इतिहास रचेगी कैंप हम अब लगभग 2134 मीटर की उचाए पर खड़े थे हमी रात को यहीं रुकना था हम अपना-अपना टेंट लगाने की कोशिश में लगे थे टेंट लगाने के लिए और बिचाने के लिए हमारे पास प्लास्चिक की दो तहवाली शीट थी जिसमें हवा रुकी रहती है और ठंड नहीं आती हमने खूंटे गाड़े और टेंट बांधने शुरू किये पर यह क्या एक तरफ से बांध थे तो दूसरी तरफ से उड़ जाता बड़ी मुश्किल से टेंट लगे फिर हमने टेंट के चारों तरफ नाली खो दी अब हम सभी भूख से बेहाल थे हमने पत्थरों से चूला बनाया लकडिया इकठी करके चूला जलाया और खाना पकाया खाना खाकर छिलके और कूड़ा एक पैकेट में इकठा गिया और जगा साफ की सोने के लिए हम स्लीपिंग बैग में गुज गए हमारे स्लीपिंग बैग की तहू में पंक भरे हुए थे जिनसे गर्मी रहती है मैं सोच रही थी क्या इसमें मैं सो पाऊंगी लेकिन हम इतने ठके हुए थे कि स्लीपिंग बैग में घुस्ते ही नीद आ गई सुभा जागे तो बर्फ गिर रही थी प्रिष्ट 84 सफेद सफेद रूई के कत्रों की तरह थी बर्फ वाह देखते ही मज़ा आ गया पेड पौधे घास पहाड सभी कुछ सफेद दिख रहे थे आज हमें बर्फ पर और उपर लगभग 2700 मीटर की उचाई पर चड़ना था उपर चड़ने के लिए हमें छड़ियां दी गई हम छड़ी के सहारे पैड जमा जमा कर बढ़ रहे थे बार बार पिसल रहे थे दोपहर होते होते हम बर्फ से ढखे पहाडों पर थे वहां हमने स्नूमेन बनाया और बर्फ के गोलों से भी खेले कैम्प का आखिरी दिन कैम्प फायर आग जलाने की तयारियां चल रही थी सभी ग्रूप अपना अपना प्रोग्राम तयार करके आये थे खाने के बाद आग के चारों तरफ नाच गाना, चुटक ले हसी मजाक में कब रात के बारा बज गए पता ही नहीं चला तभी ब्रिगेडियर ग्यान सिंग उठे और उन्होंने मुझे बुलाया मैंने सोचा कि आज आखिरी दिन भी कोई गडबड हो गई है पर उन्होंने जब बेस्ट पर्फॉर्मेंस अवार्ड के लिए मेरे नाम की घोशना की तो मैं अवाक उन्हें देखती रह गई ब्रिगेडियर साहब का आशिरवाद भरा हाथ मेरे सिर पर था और मेरी आखों से खुशी के आशू टपक रहे थे चर्चा करो पहाड पर टेंट के चारों तरफ नाली क्यों खोदी गई होगी परवता रोहन की तरह और कौन-कौन से काम हैं जिने एडवेंचर कहा जाता है और क्यों प्रिष्ट पिच्च्यासी कल्पना करो और लिखो तुम पहाड पर हो तुम्हें वहाँ कैसा लग रहा है क्या-क्या दिख रहा है क्या-क्या करने को मन कर रहा है खेल-खेल में पहाडी इलाके में रहने वाली बारह वर्ष की एक पहाडी लड़की स्कूल से पिकनिक के लिए गई वहाँ अपनी सहेलियों के साथ वह खेल में लगभग चार हजार मीटर उची पहाड की चोटी पर चड़ गई वह चड़ तो गई लेकिन अंधेरा हो जाने की कारण वापस उतर नहीं पाई वहाँ था केवल घुप अंधेरा, ठंड और डर पास में कुछ नहीं और बिजानी थी पूरी रात हाँ, यह है गड़वाल के नाकुरी गाउं में रहने वाली बचेंदरी पाल के बचपन की एक घटना बड़े होकर नहर्यू इंस्टिटूट अफ माउंटेनियरिंग से उन्होंने पहाड पर चढ़ने की ट्रेनिंग ली और उन्हें गाइड करने वाले थे ब्रिगेडियर ग्यान सिंग वे महिलाओं को पहाड उपर चढ़ने की ट्रेनिंग देने लगे 1984 में बचेंदरी को मौउंट एवरिस पर चढ़ने के लिए चुना गया एक धमाका 18 लोगों की उस टीम में साथ महिलाएं थी चढ़ाई के दौरान 15 मई की रात को टीम जब लगब 7300 मीटर की उंचाई पर पहुँची तो बेहद ठकी हुई थी सब लोग तंबू गाड़ कर सो गए करीब साड़े बारा बजे रात को धर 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 की आवास के साथ हुआ एक जोड़ दार धमाका इससे पहले की वे उठपाते टेंट उड़ गया और कोई भारी चीज उनसे जोड़ से टकराई बचेंदरी तो मानो बर्फ की चादर में ही लिपट गए पूरी टीम के लोगों को बहुत चोटे आई टीम के लोगों ने कुलहाडी से खोद खोद कर उन पर से बर्फ हटाई और उन्हें बाहर निकाला उनका सिर्व जखमी था यह एक भैंकर बर्फ का तूफान था टीम के और लोग नीचे बेस केंप में लोट आए लेकिन बचेंदरी जैसे तैसे फिर उपर की तरफ बढ़ी ही बचेंदरी ने 23 मई 1984 को दिन में एक बचकर साथ मिनट पर 8,900 मीटर उची चोटी माउंट एवरिस जिसका नेपाली नाम सागरमा था है वहाँ पर कदम रखा उनके साथ उनकी टीम का एक साथी भी था चोटी पर दो लोगों की खड़े होने की जगा ही नहीं थी पैर फिसलते ही हजारों फूट नीचे ही गिर कर रुकते उन्होंने बर्फ खोद कर अपनी कुलहाडी को एक हुक की तरह गाड़ा और रस्से से अपने आपको उस हुक से बांधा तब वे लोग महां खड़े हो पाए वे ठंड से काप रही थी पर खुशी से जूम भी रही थी उन्होंने वहां माथा टेका तिरंगा गाड़ा और कई फोटो भी खीचे करीब 43 मिनट वे दुनिया की सबसे उची चोटी पर रही इसके साथ ही बचेंद्री पाल भारत की पहली और संसार की पांचवी ऐसी महिला बन गई जिन्होंने एवरेस्ट पर कदम रखा प्रेश्ट 86 सोचो बचेंद्री ने चोटी पर तिरंगा क्यों गाड़ा होगा जंडा कप-कप फैराते हैं अपने देश के जंडे के बारे में जानकारी इकठे करें अब उच्छे या आड़ बच्चों के समूओं में बढ़ जाओ अपने अपने सम्हूं के लिए जंडे का डिजाइन बनाओ जंडे का यह डिजाइन तुमने क्यों चुना? क्या तुमने किसी और देश का जंडा देखा है? कहा? हम क्या समझे? लोग एडवेंचर के लिए क्यों जाते हैं? कोई दो उधारन देकर समझाओ कि पहाड पर चड़ना एक चुनावती भरा एडवेंचर क्यों हो सकता है? तुम पहाड पर चड़ने जाते तो क्या तयारी करते? अपने साथ क्या-क्या ले जाते? अपने शब्दों में लिखो डाइरी, कमर, सीधी, ऊपर चड़ो अभी आप सुन रहे थे कक्षा 5 की पाठे पुस्तक हमारे आसपास का ये नवा पाठ प्रस्तुती C.I.E.T. N.C.E.R.T. नई दिल्ली भारत